यहाँ पर बहुत से बुद्धी और तर्क के लोग ब्रामर और छत्रियों में आपस मटकराने के लिए उपाय करते रहते हैं कि 21 बार छत्रियों से बहीन भूमी कर दी, भू कर दी, प्रत्वी कर दी बात मजाक और हसी की बात ये है कि अगर 21 बार छत्रियों को मारा तो क्या एक बार में जब सभी छत्रियों को मार दिया तो पर 20 बार छत्रिय कहां से आए जब एक बार में ही सभी छत्रियों का पर तभी बीन हो गई तो पर 20 बार कहां से आए अब 21 बार की क्या जरूरत पड़ी हो ये छत्री अचानक पर प्रगट कहां से हो जाते थे इस पर थोड़ी सी चर्चा करते है सहस्त्र बाहु जिस बंस से था उस बंस का नाम था है है बंस है है बंस के बिनास के लिए भगवान परुशुराम ने परस अपने हाथ में उठाया है है बंस का राजा बड़ा ही कुकरमी साध्मों पर अत्याचार करने वाला इस्त्रियों पर बलात करने वाले जितने भी छत्री बंस के राजा थे ऐसे आत्ताईयों के खिलाब परसा उठाया भगवान परशुरामना और सास्त्र में कहा है परित्राणाय साधुनाम बिनासाय चादुस्कृताम साधु का काम ही है दुष्टों को ठिकाने लगाते रहना और आपने है है वंस के राजाओं को मारना प्रारंब किया लेकन आपने सस्त्रों सास्त्र की मर्यादा का पालन करते हुए कभी भी ना तो इस्त्रियों पर अपना परसा उठाया ना बालकों पर अपना परसा उठाया ना बालकाओं पर परसा उठाया तो जब एक बार आत्ताई राजाओं को मार दिया पर उनके बच्चों को हाथ नहीं लगाया और जब वो बच्चे युवान हुए और उन्होंने भी अक्त्याचार प्रारंब किया और उन्होंने भी अपने पिता का बदला लेने के लिए दादा परुशुराम भगबान परुशुराम पर आक्रवन किया तो फिर उन आतताईयों का बद किया फिर उनकी संततियां हुई फिर उनका बद किया ऐसे क्रम में 21 वार छत्रियों को प्रत्वी से वहीन किया उन छत्रियों को जो बड़े ही दुष्ट प्रवत्ती के थे जो है बड़े निर्मम थे जो बड़े ही वेकार ब्रत्ती के भाव के ऐसे छत्रियों का बद भगवान परुशुराम ने किया 21 वार इससे सिद्ध होता है भगवान परुशुराम छत्रिय विरोधी नहीं थे भगवान परुशुराम तो पापाचारी अत्याचारी मानवों के विरोधी थे और ऐसे व्यक्तियों का बद करना ही सास्तर कहता आत्ता का बद करना अधर्म नहीं है इसलिए भगवान परुष्राम बहुत ही पुजनिय और सभी सर्व समाज के लिए पुजनिय के बला